लोकसभा चुनाव से पहले हरियाणा की सियासत में उथल पुथल शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री ने जिसकी तारीफ की उसी को इस्तीफा देना पड़ा। एक दिन पहले प्रधानमंत्री ने तारीफ की और अगले ही दिन उन्हें पद से हटा दिया गया। क्या अब ये मान लिया जाए कि प्रधानमंत्री जिसकी तारीफें करेंगे उसका पत्ता साफ कर दिया जाएगा? और अभी लोकसभा चुनाव से पहले कितने और लोगों को बीजेपी से निकाल दिया जाएगा? दरअसल हरियाणा के मुख्यमंत्री या फिर यूं कहें कि अब पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने अपना इस्तीफा दे दिया है। बीजेपी और जीजेपी का गठबंधन टूट गया है। खट्टर ने मुख्यमंत्री पद को छोड़ दिया है। उन्होंने खुद छोड़ा है या फिर उन्हें बीजेपी से बाहर किया गया है, इस पर लोग लगातार कयास लगा रहे हैं। कल प्रधानमंत्री Modi ने खट्टर जी की तारीफें करी थी, तो अब सुबह अखबारों में और सोशल मीडिया पर चलने लगा था कि खट्टर को संजीवनी बूटी मिल गई है, पर ऐसा नहीं था। सुबह उठने के बाद खट्टर साहब को पता चला कि ऑक्सीजन जो पाइप उनको मिल रहा था बीजेपी से, वो भी अब उनसे छीन लिया गया है। मतलब Modi जी जो उनकी तारीफ कर रहे थे वो सब झूठी थी, क्योंकि उन्हें पता था कि खट्टर के साथ सुबह तक खेला होने वाला है। इसी वजह से Modi जी खट्टर साहब की तारीफें कर रहे थे और वो क्या तारीफें थी उसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आप लोगों को भी Modi जी का ये वीडियो दिखाते हैं जिसमें वो मनोहर लाल खट्टर की तारीफें करते करते नहीं थक रहे हैं।
और मनोहर लाल जी और मैं बहुत पुराने साथी हैं। दरी पर सोने का जमाना था तब भी साथ काम करते थे। और मनोहर लाल जी के पास एक ब-, मोटरसाइकिल रहती थी, तो वो मोटरसाइकिल चलाते थे, मैं पीछे बैठता था, रोहतक से निकलता था और गुरुग्राम आकर के रुकता था। ये हमारा लगातार हरियाणा का भ्रमण मोटरसाइकिल पे हुआ करता था। और मुझे याद है उस
इस वीडियो में Modi जी मनोहर लाल खट्टर की तारीफें करते हुए कह रहे हैं कि मनोहर लाल जी और मैं बहुत पुराने साथी हैं। दरी पर सोने का जमाना था जब भी हम साथ में काम करते थे। मनोहर लाल जी के पास एक मोटरसाइकिल रहती थी, वो मोटरसाइकिल चलाते थे और मैं पीछे बैठता था। रोहतक से निकलता था और गुरुग्राम आकर रुकता था। यह हमारा लगातार हरियाणा का भ्रमण मोटरसाइकिल पर हुआ करता था। दोस्तों, Modi जी की इन बातों से क्या संकेत मिलते हैं? यही ना कि जिसको वो अपना पुराना साथी कह रहे हैं, जिससे उनका पुराना नाता है, सबसे पहले उसे ही साइडलाइन कर दिया जा रहा है, पुराने दोस्त को ही धोखा दिया जा रहा है। क्या Modi जी खट्टर साहब को बताना चाह रहे थे कि तारीफें तो मैं कर रहा हूं, लेकिन आपके ऊपर खतरे के बादल मंडराने वाले हैं। लेकिन अफसोस खट्टर साहब Modi जी की तारीफों को खुश होकर तारीफों की तरह ही सुनते गए उन्होंने तारीफों की तरह ही उसे लिया। Modi जी के इशारों को वो बिल्कुल भी नहीं समझ पाए। वैसे अब देखना ये होगा कि हाल फिलहाल में Modi जी ने किस किस की तारीफ की है। उन लोगों को भी अब सावधान रहने की जरूरत है। कभी पता चले कि आज तारीफ और कल सत्ता से बाहर। जैसे नरेंद्र Modi ने खुलकर मनोहर लाल Khattar की तारीफ की और आज उनका इस्तीफा हो गया। वैसे ये भी कहा जा सकता है कि बीजेपी में जब तक लोगों का काम चलता रहता है या उनसे काम निकलता रहता है, तभी तक बीजेपी के अंदर उन लोगों की जगह होती है। या फिर यूं भी कह सकते हैं कि जो वो वॉशिंग मशीन वाला काम बीजेपी कर रही थी, लेकिन अब वॉशिंग मशीन से जो लोग आ रहे थे, अब यूज एंड थ्रो की पॉलिसी भी बीजेपी अपनाने लगी है। मतलब काम निकल गया तो लोगों को निकाल कर रख दिया, बाहर निकाल दिया, सत्ता से बाहर कर दिया। और जब तक काम था, चाहे आरोपी हो, दोषी हो, अपराधी हो, कोई भी हो, अगर वो बीजेपी में शामिल हो जाता है तो बीजेपी वाले खुशी-खुशी अपने अंदर उसे शामिल कर लेते हैं। लेकिन जब काम निकल जाता है तो यूज एंड थ्रो की पॉलिसी अपनाकर उसे बाहर कर देते हैं, जैसे Khattar साहब के साथ अब हो गया है। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है इस वीडियो पर, हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।